आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन में कहा गया read the paragraph carefully and answer the following question. Two general stores P and Q, दो जनरल स्टोर है P and Q sell five items A B C D and E. Total number of items sold by these two store is 8400 and ratio between total item sold by store P to store Q is 3 ratio 4। देखो दो स्टोर है हमारे पास P एंड Q, उसका रेशियो गिवन है टोटल आइटम्स का हमें थ्री इज टू फोर। एक साइड हम P मान ले, P मान लेते, एक साइड हमने Q मान लिया। थ्री रेशियो फोर है तो हम इसे थ्री एक्स लिख सकते हैं, इसे फोर एक्स लिख सकते हैं इसके आइटम्स को। और टोटल आइटम्स का सम हमें कितना गिवन है 8400। सेवन एक्स की वैल्यू कितनी गिवन है 8400। तो यहाँ से x कितना आएगा हमारे पास 1200 आएगा। जब x 1200 है तो थ्री एक्स की वैल्यू कितनी होगी 3600। ऐसा ही फोर एक्स की वैल्यू कितनी होगी 4800। ठीक है, आगे क्या कह रहा है देखो क्वेश्चन में, आगे हमें कह रहा है total item A sold by store P is sixteen is to two by three percent more than total item D sold by that store. D के कंपैरिजन में sixteen is to two by three percent ज्यादा है item A का नंबर जो है। Sixteen is to two by three percent को हम क्या कह सकते हैं फिफ्टी बाई थ्री परसेंट कह सकते हैं। देखो सिक्सटीन थ्री जब फोर्टी एट और टू फिफ्टी बाई थ्री परसेंट। ठीक है, अब देखो पांच कॉलम बना लेंगे हम A B C D and E. ये हमारा C हो गया, ये D और ये E हो गया। तो देखो D अगर हम N मान ले, लेट अस सपोज कि ये हमारे इसका नंबर कितना है N है, तो A कितना होगा N का फिफ्टी बाई थ्री परसेंट ज्यादा ज्यादा है तो हंड्रेड में प्लस होगा फिफ्टी बाई थ्री, और परसेंट है तो उसके लिए हंड्रेड है। तो n मल्टीप्लाई बाय देखो थ्री को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री हंड्रेड प्लस फिफ्टी तो थ्री फिफ्टी डिवाइड बाय देखो ये थ्री नीचे आएगा हंड्रेड के साथ तो थ्री हंड्रेड होगा, फिफ्टी से सिक्स टाइम्स और ये फिफ्टी से सेवन टाइम्स तो सेवन एन बाई सिक्स आ गया। एक ए कितना आ गया product A seven N by six आ गया। ठीक है, ये हमने निकाल लिया। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन में क्या कह रहा है। आगे हमें क्वेश्चन में क्या कहा गया है, while item C sold by store P is 160 less than total item D sold by store P। 160 less है देखो D के कंपैरिजन में, तो D तो कितना है N है, N माइनस वन सिक्सटी होगा। C की अगर हम बात करें तो N माइनस वन सिक्सटी हो गया। ठीक है, अब हम देखें आगे कह रहा है टोटल आइटम B, जो आइटम जो B है sold by store P is 77 is to seven by nine percent. 77 is to seven by nine percent को हम कितना लिख सकते हैं seven hundred by nine percent simplify करके। मोर देन, अच्छा मोर है then total item D sold by store P, D के कंपैरिजन में seven hundred by nine percent ज्यादा है। तो देखो D कितना है, D तो N है हमारे पास, N का हंड्रेड प्लस ज़्यादा है तो हंड्रेड प्लस करेंगे by seven hundred by nine percent है तो डिवाइड बाई हंड्रेड। देखो एन नाइन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन हंड्रेड प्लस सेवन हंड्रेड तो हमारे पास कितना आएगा सिक्सटीन हंड्रेड। और ये जब नाइन नीचे आएगा तो नाइन हंड्रेड दो जीरो से दो जीरो तो सिक्सटीन एन बाई नाइन आ गया। ये हमारे पास कितना आ गया सिक्सटीन एन बाई नाइन आ गया, ठीक है। आगे क्या कह रहा है देखो, total number of item E sold by store P is 1080 less than that of item B sold by store P. B के कंपैरिजन में 1080 लेस है, तो देखो 1080 लेस है किसके कंपैरिजन में, 16n बाई नाइन के कंपैरिजन में। तो 16n by nine minus one zero eight zero number of E आ जाएगा प्रोडक्ट। अब देखो इन सारों का सम किसके बराबर होना चाहिए, 3600 के बराबर होना चाहिए, तो हम रख देते हैं 3600 के बराबर। हम क्या कह सकते हैं देखो seven n by six plus sixteen n by nine plus n minus one sixty plus n plus sixteen n by nine minus one zero eight zero is equal to छत्तीस सौ, ठीक है। अब देखो सिक्स और नाइन डिनोमिनेटर में इनको रिमूव करना है तो हम मल्टीप्लाई बाय एटीन कर देंगे, क्योंकि एटीन दोनों के पूरा पूरा काट देगा। तो देखो जब 18 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन और थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन एन प्लस इसे भी एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे। देखो हम आगे लिख देते हैं मल्टीप्लाई बाय एटीन, अप्लाइंग बाय एटीन। तो देखो ट्वेंटी वन एन प्लस यहाँ पर कितना होगा thirty two n plus eighteen n minus sixteen को एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे टू एट एट और एक zero plus eighteen n plus thirty two n minus one zero eight को जब मल्टीप्लाई करेंगे एटीन से तो उन्नीस सौ चौवालीस और एक जीरो इज इक्वल टू छत्तीस सौ को जब अठारह से मल्टीप्लाई किया तो चौसठ हजार आठ सौ आ गया हमारे पास। एन की टर्म्स को जब हम ऐड करेंगे तो वन ट्वेंटी वन एन आएगा, तो सभी को ऐड कर दिया हमने twenty one n plus thirty two n plus eighteen n plus eighteen n plus thirty two n, और ये किसके बराबर होगा देखो चौसठ हजार आठ सौ, ये माइनस का उस साइड जाके प्लस का अट्ठाईस सौ अस्सी हो जाएगा, ये माइनस का दूसरी साइड जाएगा तो प्लस का उन्नीस हजार चार सौ चालीस। जब हम चौसठ हजार आठ सौ और अट्ठाईस सौ अस्सी और उन्नीस हजार चार सौ चालीस को ऐड करेंगे तो हमारे पास सतासी हजार एक सौ बीस आएगा। तो n की वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास, n will be equal to सतासी हजार एक सौ बीस डिवाइड बाई एक सौ इक्कीस। अब देखो हम इसे ग्यारह से काट दें तो ये तो ग्यारह टाइम्स चला जाएगा, और ये देखो ग्यारह से seven times seventy seven, nine times ninety nine, two times और जीरो। इलेवन से फिर काट दिया हमने तो seven seven eleven seven seventy seven, two ज़ा ट्वेंटी टू और जीरो, तो कितनी वैल्यू आ गई हमारे पास 720 वैल्यू आ गई एन की। जब एन 720 आ गया हमारे पास, तो हम पांचों की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो तो यहाँ पर तो 720 लिख देंगे, 720 माइनस 160 करेंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, 560, 560 बच गया। देखो 16 एन डिवाइड बाय 9 है तो 16 मल्टीप्लाई बाय 720 कर देंगे हम और डिवाइड बाय 9 कर देंगे तो हमारे पास b की वैल्यू आ जाएगी 16 मल्टीप्लाई बाय 720। अगर हम करें 16 n की वैल्यू पुट करें तो 16 मल्टीप्लाई बाय n की वैल्यू 720 डिवाइड बाय 9, 9 से 80 टाइम्स चला जाएगा तो 16 8 जब 128 और एक 0 तो 1280 लिख सकते हैं यहाँ पे। तो ऐसे ही अगर हम बात करें सेवन एन बाई सिक्स की, तो देखो सेवन एन बाई सिक्स की अगर हम बात करेंगे तो सेवन मल्टीप्लाई बाय सात सौ बीस डिवाइड बाई सिक्स, तो सिक्स से वन ट्वेंटी टाइम्स जाएगा तो बारह सात ही चौरासी और एक जीरो आठ सौ चालीस आ गया। अब देखो सिक्सटीन एन बाई नाइन की वैल्यू हमने कितनी फाइंड आउट करी, 1280, उसमें से 1080 माइनस कर देंगे तो हमारे पास 200 बचेगा। ठीक है, सभी वैल्यूज आ गई पी स्टोर की तो ठीक है। हम नेक्स्ट आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, total item D and item B. अब देखो आइटम डी और बी की बात हो रही है, सोल्ड बाय store Q और क्यू स्टोर पे जो है वो बात हो रही है, is 240 and 12.5% more than same item sold by store P respectively. तो डी जो है वो तो 240 ज्यादा है पी के कंपैरिजन में। अगर हम बात करें, अब हम क्या करेंगे, इस साइड भी डी की और बी की वैल्यूज तो हमारे पास आ जाएंगी। डी तो क्या है 240 ज्यादा है 720 से, तो 720 प्लस 240 कर देंगे तो ये हमारे पास कितना आएगा, 720 प्लस 240 इज इक्वल टू 960 आ गया हमारे पास। ठीक है, और बी जो है वो 1280 से 12.5% ज्यादा है, तो देखो पहले तो 1280 का 12.5% निकाल लेते हैं और ये डेसिमल रिमूव करके जीरो ये नीचे आ गया, 25 से 5 टाइम्स चला जाएगा, ये 25 से 40 टाइम्स, 0 से ये 0, 4 से ये 32 टाइम्स चला जाएगा, 32 फाइव ज़ा 160। देखो अब 160 ज्यादा है 1280 से, 1280 से 160 ज्यादा है तो 1280 प्लस 160 1440 आएगा, तो 1440 लिख सकते हैं हम। देखो बी और डी तो हमारे पास आ गया, अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, ए सी और ई बच गया हमारे पास। अब देखो उसके लिए क्या इंफॉर्मेशन गिवन है हमें, कह रहा है respective ratio of total items A C E sold by store Q is 26 is to 23 is to 11। इसका हमें रेशियो गिवन है तीनों आइटम्स का, तो 23, 26, 23 और 20 ना सॉरी 11 है, तो हम इसे कितना कह सकते हैं, x की टर्म में, अ, नोट कर सकते हैं, 26x हो गया ये, तो ये 23x होगा, ये 11x होगा। और जब हम इन पांचों को ऐड करेंगे और अ, इन्हें 4800 के बराबर रख देंगे तो हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी।
अब हम क्या कह सकते हैं, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्यू की बात करें तो देखो एक तो पहले ए की तो 26 एक्स वैल्यू है, इसकी कितनी है 1440 वैल्यू है, और इसकी 23x है, इसकी नाइन नौ सौ साठ है और इसकी 11x है, तो plus twenty three x, twenty three x plus नौ सौ साठ plus eleven x is equal to देखो कितना आया हमारे पास, अड़तालीस सौ के बराबर है ये तो। देखो छब्बीस x plus twenty three x plus eleven x को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, sixty x, sixty x is equal to अड़तालीस सौ माइनस चौदह सौ चालीस और माइनस नौ सौ साठ, माइनस नौ सौ साठ इज इक्वल टू चौबीस सौ सिक्सटी एक्स। तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी, देखो जीरो से जीरो कट गया, सिक्स से ये फोर्टी टाइम्स चला जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फोर्टी आ गई। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स इंटू फोर्टी करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, वन जीरो फोर जीरो। ऐसे ही इसे ट्वेंटी थ्री इंटू फोर्टी कर देंगे, इसे इलेवन इंटू फोर्टी आ गया हमारे पास, हर एक की वैल्यू आ गई, हर एक प्रोडक्ट की, हर एक स्टोर की वैल्यू आ गई। अब कह रहा है find the ratio between total item, item B and D together sold by store P. B and D sold by store P को तो हम ऊपर रखेंगे। देखो रेशियो फाइंड आउट करना है किसका, देखो B plus D in P और डिवाइड बाय और किसका, किसके कंपैरिजन में फाइंड आउट करना है वो देखते हैं हम। To total number of items A and item D together sold by Q, तो ए और डी क्यू का, A plus D in Q कह सकते हैं हम, A plus D in Q. तो देखो B plus D in P की अगर हम बात करें, पी स्टोर पे बी और डी की वैल्यू कितनी है, तो बी की वैल्यू 1280 है और डी की वैल्यू 720 है, तो 1280 प्लस 720, 1280 प्लस 720 और इसे हम डिवाइड कर देंगे किससे, जो ए और डी की वैल्यू है क्यू में। क्यू में ए और डी की वैल्यू की बात करें तो देखो 1040 और 960 है, तो 1040 प्लस 960, 1040 प्लस 960। देखो जब हम 1280 प्लस 720 को ऐड करेंगे तो देखो 1280 प्लस 20 ऐड करें तो 1300 प्लस 700 2000, 2000। और देखो एक हज़ार नौ सौ को एक हज़ार और नौ सौ को उन्नीस सौ और साठ और चालीस सौ दो हज़ार, तो ये नीचे भी 2000 आ गया। तो रेशियो हमारे पास कितना आ जाएगा, one is to one ratio आ गया हमारे पास। यही हमारा क्या है, आंसर है। तो देखो one is to one option three में गिवन है, तो हम क्या कह सकते हैं, option three is the correct answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।